शंबू बॉर्डर पर फिर हुआ किसानों का प्रदर्शन पुलिस ने छोड़े आसु गैस के गोले जिहां किसान बुधवार सुबा एक बार फिर अपना दिल्ली चलो मोर्चा शुरू करने के लिए अंबाला के पास शंबू सीमा पर एकत्र हुए जिसके चलते भीड को तित सीमा पर बैरिकेट हटाने का नए सीरे से प्रयास किया है प्रदर्शन कारियों ने दावा किया कि जब कुछ किसान शंबू सीमा पर बैरिकेट के पास एकत्र हुए तो हर्यादा पुलिस ने बुधवार सुबा करीब आठ बजे आसु गैस के कई गोले दागे वहीं की बॉच्छार भी की थी आईए आपको दिखाते हैं पुलिस कर्मियों की तैनाती और किस तरह से डिली बॉडरों पर बैरिकेटिंग की गई है की बॉच्छार विए झाल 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 मंगलवार की बात करें तो पुलिस के साथ कई घंटों तक चली जड़प के बाद किसान निताओं ने दिन भर के लिए विरोध प्रदर्शन स्थागित कर दिया था उन्होंने कहा कि वो बुदवार को शम्बू सीमा से मार्च फिर से शुरू करेंगे मंगलवार को शम्बू सीमा के पास किसानों ने सीमेंट से बने अवरोधक हटाने के लिए ट्राक्टर इस्तमाल के ये अवरोधक प्रदर्शनकारी किसानों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए गगर नदी पुल पर हर्याना पुलिस द्वारा बैरिकेट के हिस्से के रू के लिए अपनी मांगों को मनवाने के लिए केंद्र पर दबाव बनाने के वास्ते दिल्ली की ओर मार्च करने के लिए दृड़ हैं वहीं सन्युत किसान मोर्चा और किसान मज़ूर मोर्चा ने घोशना की है कि किसान फसलों के नियूतम समर्थन मूल यानि MSP की गारेंटी के वास्ते कानून बनाने सहित अपनी मांगों को लेकर केंद्र पर दबाव बनाने के लिए मंगलवार को दिल्ली कूच करेंगे सुमवार को केंद्री मंद्रियों के साथ किसान प्रधिनिद्यों की वारता विफल रही थी ऐसी ही देश दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें समय डिजिटर विडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें